हेलो दोस्तों, आप सबका मैं स्वागत करता हूं Elliott wave Nifty YouTube channel पर। इस वीडियो पे हम देखेंगे कि as per Elliott wave theory, जो प्राइस एक्शन थ्योरी का एडवांस वर्जन है, उसके मुताबिक कल हमारा जो प्रेडिक्शन था कि ये निफ्टी पे कि इधर से फोर्थ वेव के लिए थोड़ा ऊपर जाएगा, जो आज गैप अप पे ही खोल गया, उसके बाद इधर से फिफ्थ के लिए मार्केट नीचे जाएगा ही। तो हमारा प्रेडिक्शन के बाद आई थिंक आप लोग क्लियरली देख पा रहे हैं कि लगभग दो परसेंट के आसपास फॉल दे चुके हैं। और उसके बाद हम ये भी बताने का कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से कि इधर से मार्केट जो है क्या और नीचे जाएगा, मतलब और क्या थाउजेंड या टू थाउजेंड पॉइंट का फॉल अभी क्या अभी दे देगा, या फिर इधर से बॉटम बनाने के बाद थोड़ा ऐसा ऊपर जाने का कोशिश करेगा, देन फिर से नीचे जाने का कोशिश कर सकते हैं। ये सब कुछ आज हम जानने का कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। और उसके साथ साथ मैं ये भी बोलने का कोशिश करूँगा कि ये जो एस एंड पी फाइव हंड्रेड जो यूएस का टॉप फाइव हंड्रेड कंपनीज को लेकर बने हैं, उस पर भी हमारा जो प्रेडिक्शन था कि इधर से जो है ये फोर्थ वेव के लिए ऊपर जाएगा, ये ऊपर चला गया, देन इधर से एक नीचे आएगा फिफ्थ के लिए। और ये देखिए आई थिंक कितना क्लियरली नीचे आने का कोशिश कर रहे हैं और ये भी कितना नीचे जा सकते हैं, इस सब कुछ आज हम देखने वाले हैं इस वीडियो पर। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले जो लोग Elliott Wave theory से परिचित नहीं है उन लोगों के लिए मैं बता देना चाहूंगा कि Elliott Wave theory होता क्या है, जिस थ्योरी के बेसिस पे मैं इधर से प्रेडिक्ट कर पाया कि इधर से इतना बड़ा एक फॉल आ सकते हैं। Normally as per Elliott wave theory market से वन टू थ्री फोर फाइव पांच सब वेव पे आगे बढ़ते हैं, जिसके अंदर first wave, third wave and fifth wave होता है आपका main trend and second wave and fourth wave होता है आपका एक प्रॉफिट बुकिंग यानी कि एक रिट्रेसमेंट जोन। और इसके अंदर नॉर्मली तीन सब वेव्स रहते हैं। ओके, जहां पर ये first wave, third wave and fifth wave जो आपका मेन ट्रेंड होता है उसके अंदर नॉर्मली पांच सब वेव्स रहते हैं, जिसको मैं इधर क्लियरली सब वेव को मैं दिखा चुका हूँ। और बाकी जो भी कुछ रूल्स है उसको आप इधर ही पढ़ सकते हैं। तो अभी चलिए हमारा मेन चार्ट पे चलते हैं और देखते हैं कि इस थ्योरी को मैं कैसे एप्लीकेशन किया हूँ। तो ये अभी हम चले हैं निफ्टी का थर्टी मिनट्स का चार्ट पर। इधर हम ये देखेंगे कि ये फिफ्थ वेव कहाँ तक जा सकते हैं, कहाँ से ये घूम सकते हैं, और इसके लिए मैं कुछ प्राइस मेजरमेंट का चीज़ लूंगा। उसके साथ साथ ही मैं छोटा टाइम फ्रेम यानी कि वन मिनट का टाइम फ्रेम पे जाकर भी दिखाने का कोशिश करूंगा कि ये वन मिनट का टाइम फ्रेम पर भी कौन सी पैटर्न इधर बना रहे हैं। तो इधर थर्टी मिनट का जो चार्ट है, इधर मैं आप लोग को ये बोलना चाहूँगा कि इधर ये फाइव कहाँ तक जा सकती है, इसके लिए बहुत सारे लोग जो मुझसे पूछ रहे थे उनके लिए मैं ये बोलना चाहूँगा कि ये जो आपको दिख रहा है कि ये जो वेव वन मैंने मार्क किया, वेव वन इधर से स्टार्ट हुआ, जहाँ पर मैंने एक्चुअली ये जी वेव यानी कि जेड वेव मार्क किया था। जो लोग हमारा वीडियो देखते हैं उनको पता है, और बाकी लोग हमारा थोड़ा दो चार दिन का पुराना वीडियो भी देख सकते हैं। तो इधर देखिए ये वेव वन का जो प्राइस है इसको मैंने एक बॉक्स पे ले लिया, बस कुछ नहीं, बस इस बॉक्स को मैंने क्लोन किया और इधर से इधर तक ले आया। और जहाँ पर ये फोर्थ मैंने मार्क किया, मतलब जहाँ से ये फोर्थ का एंडिंग एंड फाइव का स्टार्टिंग है, उधर से मैंने एक्चुअली इस बॉक्स को लगा दिया। देन क्या हुआ, ये फाइव और वन जो है प्राइस वाइज आपस में समान होगा। ये मानकर ये फाइव जो होगा ये लगभग आपका होना चाहिए पंद्रह हज़ार तीन सौ या 22 के आसपास। और मैं क्यों फिबोनाची के बदले इसको मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ प्राइस टेरिटरी को मार्क करने के लिए, उसके लिए भी मैं जो रूल है या फिर जो गाइडलाइन भी बोल सकते हैं उसको भी मैं दिखा देना चाहूँगा कि ये बोला जाता है कि वन टू ये थ्री ये फोर एंड ये सपोज के आपका फाइव हुआ है, ठीक है। अब इधर सबसे जो बड़ा वेव है वो कौन सी वेव है, ये है आपका थर्ड वेव, जिसको आप एक्सटेंडेड बोला जाता है as per Elliott wave theory. तो ये अगर थर्ड वेव एक्सटेंड कर गया तो क्या करना है, जो फर्स्ट वेव होगा एंड फिफ्थ वेव होगा ये प्राइस वाइज आपस में इक्वल होते हैं। तो इसको मैंने एक बॉक्स ला दिया और सेम टाइप का ये बॉक्स मैंने इधर ला दिया, मतलब इसको कॉपी करके इधर पेस्ट कर दिया, बस वही है आपका फाइव का टारगेट। तो इसके लिए आपको इतना कुछ ज़्यादा डिटेल्ड में दिस एंड दैट करने का जरूरत नहीं है, बस एकदम क्लियर हो जाइए कि one is equal to five, that's it, it is enough. अब आप अगर बोलना चाहें कि एक्चुअल रूल क्या होते हैं, गाइडलाइंस क्या होते हैं, तो इधर से आप दिस फिबोनाची दैट फिबोनाची का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फाइव के अंदर ऐसे चार पांच टारगेट मैं दिखा सकता हूँ, लेकिन क्या होगा उससे आप कंफ्यूज हो जाएंगे। वो टेक्स्ट बुक के लिए ठीक है अगर आप बुक्स पे पढ़ना चाहते हैं, लेकिन अगर आप प्रैक्टिकल अप्रोच लेना चाहते हैं, जो मेरे पास जो भी स्टूडेंट पढ़ने के लिए आते हैं उनको भी मैं यही बोलता हूँ कि आपको इतना कुछ बुक्स पे जो है इतना कुछ पढ़ने का कोई फायदा नहीं, क्योंकि अल्टीमेटली आपको एक या दो कॉन्फ्लुएंस ही काफ़ी होगा। तो इधर मैं ये one is equal to five mark कर दिया, अब ये होना चाहिए मेरा एक्चुअल टारगेट। अब ऑब्वियसली आप बोल सकते हैं कि क्या फाइव इससे छोटा नहीं हो सकता, इधर तक नहीं हो सकता था या फिर इधर तक नहीं हो सकता, ऑफकोर्स हो सकता था। कभी कभी ये फाइव जो है ये थ्री से नीचे जाता भी नहीं, तब ये फिफ्थ का फेलियर हो सकते हैं। तब आप बोल सकते थे कि सर आपने बोला कि इधर से मार्केट नीचे जाएगा, लेकिन ये तो इधर थोड़ा सा जाने के बाद घूम गया, ऐसा भी हो सकते हैं। तो उसको एक्चुअली कुछ नहीं, बस फिफ्थ का फेलियर जब होते हैं तब मेरा भी एनालिसिस फेल कर सकते हैं, क्योंकि मार्केट खुद फेलियर है तो मैं क्या करूं। लेकिन नॉर्मली जो होते हैं ये फिफ्थ फेलियर होगा, सी फेलियर होगा, ये सब मान के तो कोई ट्रेड नहीं ले सकता। तो उस मुताबिक आपका five is equal to wave one होते हैं लगभग आपका पंद्रह हज़ार तीन सौ बीस बाईस के आसपास ही, राइट। तो वो होना चाहिए था हमारा टारगेट, और आई थिंक ऑलमोस्ट उस जगह तक मार्केट क्लियरली चले आए हैं। और ये यूएस का जो मार्केट है देखिए अभी ये तीन परसेंट के आसपास नेगेटिव पे चल रहे हैं आज खुलने के बाद, और अभी थ्री पॉइंट जीरो टू हो गया हमारा बात बोलते बोलते, और इवन जीरो थ्री। तो मैं ये बोलना चाहूँगा कि ये जितना नीचे जा रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि ये भी अपना फिफ्थ कंप्लीट करने के लिए नीचे जा रहे हैं, जो मैं आप लोगों को बहुत पहले से बहुत क्लियरली बता चुका था। और जो मंथली टाइम फ्रेम का जो डाउ जोन्स का एनालिसिस का जो वीडियो है वो वीडियो पे भी मैं टाइम वाइज करेक्शन की बात किया था, उधर भी मैं बोला था कि यूएस मार्केट जो है और यूरोपियन जो मार्केट है ये दोनों का दोनों ही आपस में बहुत ही मुझे जो लग रहा है कि ज़्यादा नेगेटिव है इवन हमारा जो एशियन मार्केट्स के मुकाबले, चाहे आप चाइना का मार्केट देखिए या फिर जापान का मार्केट, इंडिया मार्केट, ये सब भी नेगेटिव पे जाएगा, बट यूएस मार्केट बहुत ज़्यादा नेगेटिव पे है। और आज कुछ उसका एक महीने के बाद उस वीडियो का आप लोग देख पाएंगे बहुत बड़े बड़े न्यूज़ चैनल पे ये बोल रहे हैं कि यूएस में रिसेशन आ रहे हैं, मतलब एक मंदी का दौर आ रहे हैं, ये सब बोल रहे हैं, लेकिन वो हमारा time wise and price wise correction से बहुत पहले से वो प्रेडिक्ट हम कर चुके थे। तो अभी चलिए निफ्टी का वन मिनट का चार्ट पे जाकर ये वाला जो पोर्शन है इधर हम देखने की कोशिश करें कि वन मिनट पे कोई रिवर्सल पैटर्न ये दिखा रहा है या नहीं। तो इधर आज पूरा का पूरा दिन पे जो भी इधर से प्राइस एक्शन हुआ है, मार्केट इतना जो फॉल हुआ है, इधर आई थिंक आप लोगों को एकदम क्लियरली भी दिख रहा होगा, जो मुझे अलग से साथ बोलने का भी जरूरत नहीं कि इधर ये शार्प फॉल हो रहा था, इधर तो बहुत ज़्यादा शार्प हो गया, शार्प चल रहा था, इधर भी अच्छा खासा शार्पली फॉल हो रहा था, लेकिन उसके बाद इधर से देखिए क्या कर रहा है मार्केट, एक ही जगह ये वाला जो लो बना है इसको जैसे कि तोड़ ही नहीं पा रहा है, मतलब नीचे तो जा रहे हैं ऑब्वियसली इससे थोड़ा नीचे गया, बट मार्केट ऐसे धीरे धीरे जा रहा है, इतना शार्पली जितना जा रहा था वैसा नहीं, मार्केट ऐसा जा रहे हैं। तो इसको आप क्या बोल सकते हैं? ऑब्वियसली इसको जब मार्केट धीरे धीरे अपना जो मेन ट्रेंड जिस तरफ है, मतलब अभी इतना छोटा टाइम फ्रेम पे हमारा मेन ट्रेंड डाउन साइड पे ऑब्वियसली है, तो मेन ट्रेंड की तरफ स्लाइड कर रहे हैं, तो इसको आप कैसे देखना चाहेंगे? ऑब्वियसली इसको आप ऐसे देख सकते हैं कि इधर से ये वाला जो पोर्शन है इधर जब स्लाइड कर रहे हैं नीचे जा रहे हैं, जो मैं पिछले समय बहुत बार आप लोगों को बता चुका था ये एक्चुअली है क्या, इसको आप बोल सकते हैं एंडिंग डायगोनल। तो एंडिंग डायगोनल के भी कितना सब वेव्स होते हैं, एंडिंग डायगोनल पे नॉर्मली पांच सब वेव्स ही देखते हैं। तो इसको मैं अगर सपोज कि वन मार्क करूँ, ये मेरे लिए सपोज कि टू है, ये अगर मेरे लिए थ्री है, here is my four, then what should be my five. तो फाइव जो है वो हो सकते हैं, जो मैं बोल सकना चाहूँगा कि इधर से जो मुझे जो लग रहे हैं थोड़ा ऐसा नीचे आना चाहिए, मतलब ये जो थ्री है थ्री से थोड़ा नीचे आना चाहिए, चाहे तो ये वाला जो लाइन है इसको तोड़ सकते हैं, ये लाइन को तोड़ना कोई बड़ी बात नहीं क्योंकि ये लाइन जो है बस विजुअलाइजेशन पर्पस के लिए है। और उसके बाद इधर से मार्केट जो है ये बहुत ऊपर तक शार्पली जा सकते हैं। तो ये वन है, टू है, थ्री है, फोर है, देन ये फाइव के लिए नीचे आएगा, बट उसके बाद क्या करेगा मार्केट शार्पली ऊपर जाने का कोशिश कर सकते हैं। लेकिन सपोज कि जैसे कि यूएस मार्केट आज अगर तीन परसेंट के आसपास नेगेटिव पे चल रहे हैं अभी, मतलब खोलने का आधे घंटे या एक घंटे के अंदर अंदर ही, तो मैं ये बोलना चाहूँगा कि ये जो फिफ्थ वेव है ये इधर से बहुत नीचे नहीं आ सकता, शायद थोड़ा सा नीचे आ सकती है या फिर इधर से डायरेक्टली अगर चला गया तब भी चलेगा, तब भी ये एंडिंग डायगोनल है। लेकिन ये अगर इधर सब उसके 200 पॉइंट, 100 पॉइंट या एक डेढ़ परसेंट नीचे खोल गया तो तब जाकर ये वाला जो पैटर्न है ये फेलियर हो जाएगा और मार्केट जो है ये फिफ्थ का एक्सटेंशन पे आ सकते हैं, क्योंकि ये one two three four and five के अंदर जो सबसे बड़ा होते हैं उसको हम एक्चुअली एक्सटेंडेड वेव मानते हैं, और नॉर्मली बाकी जो दो वेव को आपस में प्राइस वाइज इक्वल होना चाहिए। तो ये अगर फिफ्थ वेव सबसे बड़ा हो रहे हैं, सबसे एक्सटेंडेड हो रहे हैं, तो ये भी एक पॉसिबिलिटी हो सकता है। ऐसा नहीं कि थ्री वन से बड़ा हो गया तो फाइव जो है ये और बड़ा नहीं हो सकता, ऐसा नहीं है। तो फाइव जो है और भी बड़ा हो सकता है, लेकिन उसके लिए कल इधर से बॉटम ना बनाकर मार्केट इधर से और सब उसके 200-300 पॉइंट नीचे जाना चाहिए, तभी जाकर ये सब कुछ आप मार्क कर सकते हैं। बट इधर जो अभी के लिए मुझे दिख रहा है कि इधर ये मैक्सिमम टू मैक्सिमम जो मुझे लग रहा है कि एक एंडिंग डायगोनल जैसे पैटर्न बना रहे हैं, तो मैक्सिमम इधर से सब उसके और एक एंडिंग डायगोनल जैसे कुछ पैटर्न बनाने के बाद भी सही ऊपर जा सकते हैं, जो कल के लिए मुझे लग रहे हैं। ऑब्वियसली इतना दो तीन परसेंट फॉल्ट को देखने के बाद मुझे भी ये बोलने पर अच्छा नहीं लग रहा कि इधर से मार्केट ऊपर जाएगा, हो सकते हैं फिफ्थ भी बहुत नीचे चला जाए, लेकिन अभी के लिए जब तक ये पैटर्न बनते हुए मुझे दिख रहे हैं, मैं ऑब्वियसली एक सिस्टम वाइज ट्रेड करता हूँ, तो इसलिए मैं इस पैटर्न का ही सक्सेसफुल होना ये मानकर मैं कल का प्रेडिक्शन देना चाहूँ कि इधर से मार्केट थोड़ा ऊपर जा सकते हैं जब तक इस वाला जो लो है इस लो को होल्ड करे, या फिर जो शुरू में अगर थोड़ा सा नीचे चला गया, मतलब शुरू का सब उसके पाँच दस मिनट या आधे घंटे के अंदर जो भी नीचे जाएगा, अगर इधर से गैप डाउन भी खोल गया तो ये वाला जो लो बनाएगा इसको अगर होल्ड किया तो मार्केट इधर से ऊपर जा सकते हैं। अगर ये नहीं किया तो देन इधर से ये जो फिफ्थ का एक्सटेंशन की जो मैं बात कर रहा था वो मे भी हो सकते हैं। लेकिन नॉर्मली ये थर्ड अगर एक्सटेंड कर गया तो फिफ्थ एक्सटेंड नहीं करना चाहिए, तो उस मुताबिक मेरा एक्सपेक्टेशन है मार्केट इधर से थोड़ा ऊपर जाएगा, ये अभी के लिए मुझे लग रहा है। बट यूएस मार्केट जितना तीन चार परसेंट फॉल दिख रहा है उसको देखकर बस थोड़ा ये लग रहा है कि हमारा इंडियन मार्केट में भी हो सकते हैं गैप डाउन खोल जाए, फिफ्थ का एक्सटेंशन कर जाए, जो ये एस एन पी फाइव हंड्रेड को देखकर मैं बोल रहा हूँ। तो अब बात आते हैं बैंक निफ्टी का। बैंक निफ्टी पर क्या हो रहा है कि बैंक निफ्टी पर वो हो रहा है जो हमारा निफ्टी पर हो रहे हैं, क्योंकि निफ्टी पर मैं आप लोगों को क्या बोल रहा हूँ कि निफ्टी पर अगर मार्केट नीचे जाते हैं तो बैंक निफ्टी पर भी मार्केट नीचे जाते हैं। तो निफ्टी पर जो मैंने बोला कि इधर से मार्केट क्या कर रहा है नीचे जा रहा है, तो बैंक निफ्टी पर जो मेरा प्रेडिक्शन था कि ये वाला जो डब्लू हो गया, एक्स हो गया, ये वाई वेव के लिए मार्केट नीचे जाने का कोशिश कर रहे हैं। और ये जो वाई वेव होते हैं उसके अंदर नॉर्मली तीन सब वेव होते हैं, ए बी एंड सी। तो जो मुझे लग रहा है कि ये पांच सब वेव जो वन टू जो मैंने ये ग्रीन कलर से मार्क किया वन टू थ्री फोर फाइव, ये पांच सब वेव मिलाकर जो हो सकते हैं this is going to be my क्या हो सकते हैं wave A, then here should be my wave B and then here should be my wave C. तो ये ए बी सी ऐसा हो सकते हैं, तब ये वाई वेव कंप्लीट हो सकते हैं। और जो कुछ ऑल्टरनेट काउंट्स होंगे वो मैं आज आपका जो वीकली का वीडियो होगा निफ्टी और बैंक निफ्टी का, उस पर मैं डिस्कशन करना चाहूँगा बड़ा टाइम फ्रेम पे जाकर। तो मुझे लग रहा है कि बैंक निफ्टी पर भी वो सेम टाइप का ही पैटर्न हो रहा है जो निफ्टी पर भी हो रहा है। तो इधर भी आई थिंक आप लोगों को क्लियरली दिख रहा होगा। चलो उसको मैं थोड़ा छोटा टाइम फ्रेम पे जाकर दिखाने का कोशिश करता हूँ। तो इधर देखिए ये बैंक निफ्टी पर क्या कर रहे हैं कि इधर बैंक निफ्टी पर मोरलेस एक सेम टाइप का ही पैटर्न बना रहे हैं जो निफ्टी पर बना रहे हैं। तो मैं बोल भी चुका हूँ कि बैंक निफ्टी पर वही करेगा जो निफ्टी करेगा, तो बैंक निफ्टी को अलग से देखने का उतना खास कोई जरूरत भी नहीं है। तो अभी चलिए एस एन पी फाइव हंड्रेड का चार्ट को थोड़ा देख लेते हैं। एस एन पी फाइव हंड्रेड पर भी जो मुझे लग रहा है कि ये वन टू थ्री फोर फाइव कर रहे हैं, फाइव के लिए नीचे जा रहे हैं। अब बात ये होता है कि ये फाइव जो होगा, ये सी की जो मैं बात बोल रहा था कि ये सी इधर ही खत्म हो जाएगा, मुझे नहीं लग रहा। मुझे लग रहा है कि ये जो यूएस मार्केट है ये इधर से एक्चुअली अगर आप बड़ा टाइम फ्रेम पर देखना चाहेंगे जैसे कि फोर आवर फोर आवर के चार्ट मुताबिक अगर आप देखना चाहें तो मुझे नहीं लग रहा कि ये इधर से यूएस मार्केट जो है ये इधर से बहुत ही ऊपर चला जाएगा, मतलब अपना जो सी है खत्म करके चला जाएगा, वो मुझे नहीं लग रहा। ये अगर इतना बड़ा ए है, इतना बड़ा बी है, तो ये जो सी वेव होगा नॉर्मली क्या होता है, सी और ए आपस में इक्वल होते हैं, तो ये सी जो होगा सी बहुत नीचे तक जा सकते हैं। तो ये जो फाइव वेव हो रहे हैं तो इसको क्या मतलब सी के अंदर नॉर्मली कितना वेव होते हैं, पांच सब वेव, वन टू थ्री फोर फाइव, तो ये पांच सब वेव मिलाकर क्या सी इधर ही खत्म हो जाएगा, मुझे वो नहीं लग रहा। मुझे जो लग रहा है ये सी के अंदर एक्चुअली वेव वन बना रहे हैं, देन सी के अंदर टू बनाएगा, सी के अंदर थ्री, फोर एंड then five बनाएगा। तो सब कुछ मिलाकर तब ये जो सी होगा ये वेव वन का बराबर होगा। देखिए ये वन आई मीन वेव ए जो है इसका बराबर होगा। वेव ए अगर इतना बड़ा है तो सी भी तो बड़ा होना चाहिए, नॉर्मली यही होते हैं। तो ये सी जो होगा मुझे नहीं लग रहा कि इधर ये जब भी ये फिफ्थ बनाएगा ये खत्म करने के बाद इधर से बहुत ऊपर तक चला जाएगा, ये मुझे बिल्कुल भी नहीं लग रहा। मुझे जो एकदम क्लियरली लग रहा वो ये है कि ये फिफ्थ के बाद एक्चुअली सी के ये बड़ा वाला जो सी होगा सी के अंदर का वेव वन कंप्लीट करेगा, देन टू और थ्री फोर फाइव करेगा। और ये अगर यूएस मार्केट इतना नीचे आ सकते हैं तो इंडियन मार्केट पे भी ये कौन सी पैटर्न बना सकते हैं, ये हमारा जो वीकली का वीडियो होगा ये सैटरडे या संडे को मैं लॉन्च करूँगा, मोस्टली सैटरडे को मैं लॉन्च करता हूँ, तो उस वीडियो पे मैं ये सब कुछ डिस्कशन करने का कोशिश करूँगा। तो अभी चलिए थोड़ा ऑप्शन चेन का डाटा को भी देख लेते हैं। तो अभी हम चले एक ट्वेंटी थर्ड जून का ऑप्शन चेन का डाटा पे। इधर देखिए बड़े बड़े ग्रीन कैंडल्स दिख रहे हैं, तो इसका मतलब एक ही है कि मार्केट जो है ये ऊपर साइड पे यानी कि जो कॉल साइड पे बहुत बड़े बड़े ग्रीन कैंडल्स बना रहे हैं, मतलब बहुत बड़े बड़े रेजिस्टेंस बना रहे हैं। ये कैंडल जितना बड़ा होगा उसका मतलब कॉल साइड पे जाने से मार्केट को उतना ये रोक देगा। तो ऑब्वियसली इसका मतलब एक ही है, मार्केट जो है अभी भी बेयरिश ही है ये ऑप्शन चेन का डाटा पर। बट मुझे सबसे बड़ा भरोसा है एलियट वेव पर, और जिसका मुताबिक मैं बहुत पहले से ही बता चुका था कि आपने जो जेड वेव बनाने के बाद हमारा जो निफ्टी क्या करेगा नीचे की तरफ आएगा, वो चला आया और उसके साथ साथ ये ऑप्शन चेन का जो डाटा है थोड़ी ही बाद उसको कंफर्म किया। तो एलियट वेव मैं सबसे पहले फॉलो करता हूँ, उसके बाद ये सब जो भी डाटा है इससे मैं बैकअप करने का कोशिश करता हूँ मेरा एनालिसिस को। तो आज के लिए हमारा एनालिसिस इतना ही था, और अगर हमारा वीडियो से आप लोगों को कोई मदद मिल रहा है, कोई व्यू बनाने पर हेल्प हो रहा है, तो काइंडली हमारा वीडियो को लाइक, कमेंट और अपना दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। इससे मुझे भी अच्छा लगेगा और आप लोगों को भी मैं और भी अच्छा अच्छा नॉलेज देते जाऊंगा। तो अभी के लिए इतना ही। Thank you and good bye.